Hello students, welcome to my channel Ashish math classes. हम लोग पढ़ रहे थे इलेवेंथ की Trigonometric Functions चैप्टर को हम लोग पढ़ रहे थे। उसमें हम लोगों ने दो तरीके के क्वेश्चन सीख लिए कि किसी भी एंगल को डिग्री से रेडियन में कन्वर्ट करना और रेडियन से डिग्री में कन्वर्ट करना। आज हम लोग कुछ लैंग्वेज वाले क्वेश्चनों को सीखेंगे। तो जैसे यहाँ क्वेश्चन दिया है, a wheel makes 360 revolution in 1 minute, through how many radians does it turn in 1 second. एक पहिया एक मिनट में 360 परिक्रमण करता है तो एक सेकेंड में कितने परिक्रमण मतलब कितने रेडियन का कोण बनाएगा। तो परिक्रमण का मतलब होता है चक्कर लगाना, यानी चक्कर। तो देखिए एक मिनट में कितने चक्कर लगाता है, 360। एक मिनट का मतलब 60 सेकेंड, तो 60 सेकेंड में कितने चक्कर लगाता है, 360। तो एक सेकेंड में पहिया कितने चक्कर लगाएगा, 6 चक्कर लगाएगा। पहिया यानी व्हील कैसा होता है, सर्कुलर होता है। और हम जानते हैं कि कोई भी सर्कुलर थिंग जो है, यानी कोई भी वृत्ताकार वस्तु जो है, वो एक चक्कर में कितना एंगल बनाती है, 360 डिग्री। 360 डिग्री का मतलब है 2 पाई रेडियन, यानी एक चक्कर में 2 पाई रेडियन का एंगल बनता है। और यहाँ पर पूछा गया था हमसे कि एक सेकंड में कितने रेडियन का एंगल बनेगा। तो देखिए एक सेकंड में चक्कर कितने आए, 6। तो एक सेकंड में 6 चक्कर लगाती है, तो फिर 6 चक्कर में कितना एंगल बनेगा। तो एक चक्कर में बना कोण 360। अभी मैंने आपको बताया कि एक चक्कर यानी एक परिक्रमण में कितना एंगल बनता है, 360 यानी 2 पाई। तो फिर 6 परिक्रमण में कितना एंगल बनेगा, 6 को 2 पाई से मल्टीप्लाई कर देंगे यानी 12 रेडियन। यानी जो पहिया है जो एक मिनट में 360 चक्कर लगाता है वो एक सेकंड में कितना एंगल बनाएगा, 12 पाई रेडियन का एंगल बनाएगा। I hope कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया और इसमें बिल्कुल सिंपल मैथ है, कोई इसमें नया फॉर्मूला नहीं, बस आपको इतना ध्यान रखना है कि कोई भी सर्किल है, कोई भी वृत्त है, तो वो एक चक्कर में 2 पाई यानी 360 डिग्री का एंगल बनाता है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे चलते हैं। सेकेंड क्वेश्चन दिया है, the diameter of a circle is 40 centimetre and its one chord is 20 centimetre long, find the length of minor arc corresponding to this chord. एक वृत्त जिसका व्यास 40 सेंटीमीटर है कि एक जीवा 20 सेंटीमीटर लंबाई की है, तो इसके संगत छोटे चाप की लंबाई ज्ञात कीजिए। देखिए तो ये एक सर्किल हो गया, ये इसका सेंटर हो गया यानी केंद्र हो गया ओ, ए और बी इसकी सरकमफ्रेंस यानी परिधि पर कोई दो पॉइंट हो गए, इनको मिला दिया।
अब देखिए तो ये जो जीवा है ए बी क्या है? जीवा यानी कॉर्ड, ये 20 सेंटीमीटर क्वेश्चन में दी गई है और डायमीटर यानी व्यास कितना दिया? 40। हम जानते हैं कि डायमीटर का हाफ जो है वो रेडियस होती है, तो रेडियस कितनी हो गई? 40 बाई टू यानी 20 सेंटीमीटर। देखिए तो ओ ए रेडियस है 20 हो गई, ओ बी भी रेडियस है 20 हो गई, ए बी कॉर्ड यानी जीवा है ये 20 क्वेश्चन में दिए। O A O B A B ये तीनों ही क्या हैं? इक्वल। तो ये ट्रायंगल बन गया ओ ए बी। और हम जानते हैं कि अगर ट्रायंगल में तीनों साइड इक्वल हैं तो इक्विलेटरल ट्रायंगल यानी समबाहु त्रिभुज होता है। तो ये त्रिभुज क्या हो गया? समबाहु। और हम ये भी जानते हैं कि समबाहु त्रिभुज में तीनों कोण 60 डिग्री के होते हैं। तो हमें चाहिए जो सेंटर पे एंगल बन रहा है, तो सेंटर पे एंगल कितना बन रहा है? ये ए ओ बी। तो angle A O B equal sixty degree, इसको पाई में चेंज कर लिया रेडियन में, तो पाई बाई थ्री। फॉर्मूला हम लोगों ने सर्कुलर मोशन के लिए, यानी कोई भी अगर सर्किल है तो उसके लिए फॉर्मूला हमने ये पढ़ा है पीछे, पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया था। Angle equal arc upon radius, कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। यहाँ पे कोण हमेशा रेडियन में होता है, ये भी मैंने आपको बताया था। तो रेडियन में एंगल कितना है? पाई बाई थ्री। चाप ये हमें निकालनी है और त्रिज्या कितनी है? बीस। क्रॉस मल्टीप्लाई किया, चाप आ गया twenty pi upon three, pi की value twenty two upon seven, calculate किया तो twenty point ninety five centimetre, यानी जो माइनर आर्क है वो कितनी होगी? Twenty point ninety five centimetre. Minor का मतलब आपको मैं समझा देता हूं, जैसे ये ए बी है तो ये ए बी ने दो पार्ट में सर्किल को डिवाइड किया, एक ये छोटा सा पार्ट ये जो दिख रहा है ये वाला पार्ट, और एक ये बड़ा पार्ट। तो इसमें माइनर कौन सा है? ये वाला पार्ट, और इसकी आर्क कौन सी है? ये आर्क है इसकी ए बी, ठीक। तो ये चीज हमें फाइंड करनी थी, वो 20.95 सेंटीमीटर हो गई। अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आया हो, बिल्कुल ये जो फॉर्मूला लिखा है इस फॉर्मूले पर बेस ये क्वेश्चन है, इसमें आपको एंगल निकालना है डिग्री में। ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करके एंगल की वैल्यू जो आएगी वो इस फॉर्मूले से रेडियन में आएगी, उसके बाद हमें उसे डिग्री में कन्वर्ट करना होगा, वो पिछले लेक्चरों में मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। तो I hope कि आपको ये अच्छी तरह से समझ में आया हो। एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि बहुत से स्टूडेंट्स कह रहे हैं कि मैंने चैनल तो आपका सब्सक्राइब कर लिया है, लेकिन वो वीडियोस मुझको जो है वो रोज़ की रोज़ नहीं मिल रही है। तो इसका कारण ये है कि आप चैनल को तो सब्सक्राइब कर लेते हैं, लेकिन सब्सक्राइब के साइड में एक बटन होता है टोन के लिए, तो उस नोटिफिकेशन के लिए उसको आप ऑन करके ऑल पे क्लिक कर देंगे तो वो नोटिफिकेशन आपका ऑन हो जाएगा। तो जैसे ही मेरी कोई भी वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड होगी वो अपने आप आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, मुझे बताने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो जिन्होंने सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल आइकन को क्लिक करके नहीं किया है वो कर लें, ताकि आपको रेगुलर उसकी वीडियोस मिल जाए। Thank you.